हलो एवरिवन मैं अर्बीन जनुक रासेज में आपका स्वागत करता हूँ मैं इस वीडियो के अंदर आपसे बात करूँआ राजिस्थान विश्विद्धाले की सभी संगठा कोलेज महाराजा, महारानी, कॉमर्स और राजिस्थान कोलेज की यूजी एडमिशन 2020 के लिए आपकी थर्ड कटॉप लिस्ट कब जारी होगी तो तीसरी कटॉप लिस्थ आपकी कब तक आएगी कब तक आपको फीज सम्मिशन कराना है और किस कोलेज की अभी तक सेकेंड कटॉप भी नहीं है इन सभी महित्पूर्ण विंद्वों पर मैं बात करूँआ उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिसा कि आप सभी को पता है कि 12 सितमर को राजिस्थान कोलेज, कॉमर्स कोलेज और महराजा कोलेज की कटॉप आउट हो गई है, सेकेंड कटॉप आचुकी है जिन विद्यारतियों का नंबर आ गया है वो अपनी कटॉप लिस्ट देख ले मैं वीडियो भी बना चुका हूँ, मैंने लाइव सेसर भी लिए है सेकेंड कटॉप लिस्ट पे, तो आप जाके देख सकते हैं जिनको अभी तक पता नहीं है वैसे मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ, कि सिर्फ तीन कोलेज की अभी तक सेकेंड कटॉप आउट हुई है महरानी कोलेज की, जो यहाँ पर यह पॉइंट आप देख पा रहे हो कि जो महरानी कोलेज की जो कटॉप है, वो अभी तक नहीं आई है तो महरानी कोलेज की कटॉप अभी तक नहीं आई है सेकेंड वो इसलिए नहीं आई है कोविड के कारणा आगर आप यूनिसिटी की वेबसाइट पर जाओगे और महारानी कोलेजी कटोप प्लेज पर सर्च करोगे तो आप देखोगे उस पर लिखा हुआ है कि आपकी जो सेकिंड कटोप है महारानी की वो 21 सितंबर तक जारी होगी साथ ही ये इसलिए लेट होई ह क्योंकि राजस्तान विश्विद्याले के कुछ स्टाप शुट्टी में है क्योंकि अभी रोना संकर चल रहा है इस टेक विजए से यहाँ पर ऐसा किया गया है थोड़ा लेट हुई है डेट एक्ष्टन हुई है तो 21 सितंबर को आपकी महारानी की सेकिंड कटोप लिज ज कि 12 तारिक को आपकी कटोप लिश्ट आएगी और 16 तारिक को उन सभी विद्यारतियों को फीज जमा करानी है तो जिनका नमबर आ चुका है जिन कोलेजों की कटोप आ चुकि है 17 तक तो 18 तारिक कल हो चुकी है अब date को extend कर दिया जाएगा सायद क्योंकि महाराने की cut-off अभी तक वाकि है इसलिए आपकी जो fees अब तक जमा नहीं कर आए उनकी date को पर अपितब बैसे Officary Notice नहीं आया है कि fees date को extend कर दिया है बट आज आएगा आज शाम तक या आज notice आज आज़ाएगी fees date को extend कर देंगे क्योंकि अभी तक महाराने की cut-off जारी नहीं होगी है तो जब तक महाराने की cut-off जारी नहीं होगी तब तक आपकी third cut-off भी नहीं आएगी और third cut-off जग तक आपकी नहीं आएगी तब तक आपको fees जमा करा सकते हैं जैसा कि 3rd cut-off list कप जारी होगी उससे पहले मैं आप सभी को inform कर देता हूँ जैसा कि मैंने पहली cut-off की expected बनाया था सभी संगमटर कोलेज की माराजा मारानी रास्तान कॉमर्स कोलेज की expected cut-off बताई थी और बिल्कुल मैं खरा उतरा हूँ मेरी cut-off बिल्कुल सही रही है second B मैंने कापी सारी वीडियो बनाई second expected B cut-off पर अब जो है जिन कोलेजों की यहाँ पर second cut-off आ चुकी है उन सभी विद्यारतियों को मैं inform कर देता हूँ कि उनकी जो third cut-off है expected third cut-off जो है उस पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ तो आप सभी को वीडियो को देखना है जिन विद्यारतियों का नंबर first list में नहीं आया second list में नहीं आया उन विद्यारतियों का नंबर third list में आने के पूरे-पूरे chances हैं तो उन सभी के लिए मैं expected cut-off बनाने वाला हूँ महराजा कोलेज, रास्तान कोलेज, कॉमर्स कोलेज पर पहले बना हूँ क्योंकि इनकी second cut-off आ चुकी है और कुछ दिनों बाद में महराणी कोलेज की cut-off आने के बाद इसकी भी expected बना दूँगा last and final आपकी जो third cut-off list है वो जैसे कि किस ताई तक महराणी की second cut-off आएगी फिर दो या तीन दिन महराणी को फीज़बा कराने के लिए दिये जाएगे महराणी कोलेज की विद्यारतियों को तो आपकी 24 या 25 तारिफ को आपकी third cut-off आ जाएगी लगबग 24 या 25 सितमबर को आपकी third cut-off जारी हो जाएगी तो यह आपके यह admission process चल रहे है महराजा महराणी कोमस और राजिस्तान कोलेज में साथ में आप कुछ documents जो हैं वो भी बना लें कुछ documents के उपर मैंने video भी बनाई हुई है जो आपके important documents हैं जैसे कि अगर मैं आपसे बात करूँ तो आपका एफिडेविट जो सपत-प्रमान पत्र है वो आपको बनाना है कि जो भी मेरी percentage बनी है जो भी मेरी documents है यह बिलकुल सही है ये मैं सपत लेता हूँ इस प्रकार से आपको एक सपत-प्रमान पत्र certificate आपको बनवाने हैं और बनवा की अपने पास रखने हैं क्योंकि अभी तक submission का कोई वो नहीं आया कि आपको verification करवाना है या document जमा कराने जैसे ही documents verification किया offline counseling की कोई भी date आती है मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा तो documents बनवालें अपने पास रख लें जैसे ही आपका प्रवेस होगा college के अंदर आपको inform कर दिया जाएगा आई यह वीडियो आपको समझ मा आई होगी सारी point समझ मा आया होंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो